जितने भी लोगों ने जो है वो CTET August 2023 के लिए अपना फॉर्म जो है यहाँ पर सबमिट किया था, आप सभी लोगों का जो आपका एडमिट कार्ड है और जो आपकी एग्जाम है उसको लेकर सीबीएसई की तरफ से आपके Official जो है यहाँ पर नोटिस जो है वो आपका जारी किया गया और सभी के लिए एक तरीके से गुड न्यूज़ है। और खास करके लिए जो फीमेल है या फिर जो बीपीएससी टीचर का भी फॉर्म भरे, मतलब आप लोग बीपीएससी टीचर का भी एग्जाम देंगे और उसके साथ जो है आप लोगों आप लोग यहाँ पर CTET August दो का भी जो है आपको यहाँ पर एग्जाम जो है वो देना है। आप लोग जो आपका सीबीएसई का Official वेबसाइट है उस पर भी जाकर जो है आप देख सकते हैं। अभी जो है आपके नोटिस जो है आपका जारी किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे जो कि हिंदी वाला जन सूचना और यहाँ पर बताया गया कि जो आपका एग्जाम है वो आप सभी लोग को पता है कि बीस आठ दो हज़ार तेईस को ओ एम आर सीट के माध्यम से ऑफलाइन मोड में जो है वो आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। और फिर यहाँ पर सबसे बड़ी बात है कि आप लोगों का जो आपका एग्जामिनेशन सेंटर था वो भी यहाँ पर जो है आपका चेंज किया गया है। यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर बोला गया है कि आवेदकों को यह भी सूचित किया जाता है चूंकि सीटेट के लिए आवेदन करते समय उन्होंने ऑनलाइन परीक्षा के अनुसार परीक्षा शहरों का चयन किया था, परंतु अब यह परीक्षा जो है ऑफलाइन मोड में आयोजित होने के कारण तथा परीक्षा केंद्रों की उपलब्धता के अनुसार परीक्षा के शहर जो है वो आपके बदल दिए गए हैं। अतः आवेदकों द्वारा अपने ऑनलाइन फॉर्म में दिए गए उनके वर्तमान पते के जनपद को आधार मानते हुए उन्हें परीक्षा केंद्रों के शहर के रूप में उनके वर्तमान पते के जनपद के नज़दीक का परीक्षा केंद्र जो है आवंटित किया गया है। परीक्षा में शहर में जो है किसी भी प्रकार का परिवर्तन के संबंध में जो है वो यहाँ पर अनुरोध स्वीकार नहीं किया गया, नहीं किया जाएगा। मतलब हम पहले ही बताए थे कि यहाँ पर क्या है कि आपका एग्जाम ऑनलाइन से जो है आपका एग्जाम ऑफलाइन हुआ है तो आप लोगों को एग्जामिनेशन सेंटर चेंज करने का ऑप्शन जो है मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं मिला। ऐसा इसलिए नहीं मिला क्योंकि आप यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर नहीं चेंज करेंगे, बल्कि यहाँ पर क्या किया कि सीबीएसई जो है आप लोगों का एग्जामिनेशन सेंटर चेंज कर दिया। मतलब यहाँ पर क्या है कि आप लोगों ने फॉर्म भरते टाइम जो आप लोगों ने एड्रेस डाला होगा और इस उस एड्रेस में जो है आप लोगों ने जो जिला डाला होगा तो उसी जिले में जो है जो भी नज़दीकी आपका परीक्षा केंद्र होगा वहाँ पर जो है आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। यदि मान लीजिए उस जिले में जो है आपके एग्जामिनेशन सेंटर नहीं बने हैं तो आपके बगल वाला जो जिला है उसमें जो है आपका यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा और वहाँ पर जा, जाकर जो है आप लोगों को CTET August दो हज़ार तेईस का एग्जाम जो है 20 अगस्त को जाकर जो है आप लोगों को देना है। एडमिट कार्ड को लेकर यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर बताया गया कि जो आपके परीक्षा केंद्र होंगे जिसका डिटेल और टाइमिंग वगैरह आपको अट्ठारह आठ दो हज़ार तेईस मतलब अट्ठारह अगस्त दो हज़ार तेईस को जो है वो आपके सीटेट के Official वेबसाइट पर वेबसाइट के थ्रू जो है आपको यहाँ पर पता चल जाएगा। मतलब अट्ठारह तारीख को जो है आपका एडमिट कार्ड आएगा और बीस अगस्त को जो है मतलब दो दिन बाद जो है आपका यहाँ पर एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। तो यहाँ पर एक तरीके से आपके लिए गुड ही न्यूज़ है। और यहाँ पर जो बीपीएससी टीचर का जिन लोगों का एग्जाम था तो नॉर्मल सी बात है आपके लिए तो बहुत अच्छी खबर है, क्योंकि इतना दूर आप जाते आते बहुत सारे बिहार के ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन लोगों का ऑनलाइन एग्जामिनेशन सेंटर था तो ऑनलाइन सेंटर न मिलने के कारण उन लोग यहाँ पर क्या फॉर्म भरे थे, यूपी में जो है उन लोग यहाँ पर क्या है कि एग्जामिनेशन सेंटर सेलेक्ट किए थे। और यहाँ पर आप लोगों का बीस तारीख को आप सीटेट का पेपर देने जाते, उससे पहले एक दिन आप जाते, फिर बीस तारीख को पेपर देते, फिर उसके बाद क्या होता कि फिर उसके बाद आप घर आते तो काफ़ी ज़्यादा समय जो है आपका यहाँ पर नुकसान हो जाता। और नॉर्मल सी बात है आप इतना दूर मतलब ट्रैवल भी करते तो आप यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा थक जाते। तो गुड न्यूज़ है, अच्छे तरीके से आप तैयारी करिएगा, आपके अगल बगल ही जिले में आपका सेंटर रहेगा या फिर आपके जिले में जो है आपका सीटेट का एग्जामिनेशन सेंटर है तो वहीं पर जो है आपका उसी जिले में जो है आपका यहाँ पर एग्जाम जो है कंडक्ट कराया जाएगा। डिटेल जो है आपको अठारह तारीख को जो है पता चल जाएगा कि कहाँ जो है आपका सेंटर जो है आपका बना है। फीमेल के लिए इस, इसलिए गुड न्यूज़ है क्योंकि बहुत सारी ऐसी फीमेल कैंडिडेट है जब उनको पता चला कि आपके एग्जाम जो है ऑफलाइन मोड में जो है वो आपके कंडक्ट कराए जाएँगे। तो वो CTET August 2023 वाला इसलिए छोड़ दें क्योंकि आपका एग्जामिनेशन सेंटर इन लोग को मतलब इन, हमने तो बताया था कि आपका सेंटर चेंज होगा, लेकिन इन लोग को लगा था कि जो आपके सेंटर जो फॉर्म भरते टाइम हम लोगों ने सेलेक्ट किया था तो वहाँ पर जाकर जो है पेपर देना होगा, तो इसलिए हम लोग उतना दूर नहीं जाएँगे क्योंकि इस बार आपके ऑफलाइन हो रहा है तो अगली बार भी आपका एग्जाम जो है ऑफलाइन होगा, तो हम अगली बार जो है अपने जिले में ही जाकर पेपर देंगे। तो अभी भी जो है आपके पास 20 दिन का समय बचा हुआ है, तो आपके ही जिले में पेपर होगा, तो आप अभी से भी तैयारी करेंगी तो बहुत अच्छे तरीके से जो है वो तैयारी करेंगे। तो खास करके दो लोगों के लिए बहुत ही मतलब गुड न्यूज़ है, जो बीपीएससी टीचर और जो यहाँ पर फीमेल अभ्यर्थी हैं जो इस तरीके से सोच रही थी। बाकी आप तैयारी पूरा मतलब जी जान लगा कर कराइए करिएगा, क्योंकि अभी जो है आपके सीटेट की तरफ, सीबीएसई की तरफ से अपडेट आए हैं आपके एडमिट कार्ड को लेकर। जल्द ही मतलब जल्द का मतलब यहाँ है कि दस दिन, दस बारह दिन पहले जो है आपका पता चलेगा बिहार टीचर के आपके एग्जामिनेशन सेंटर को लेकर कि कौन से जिले में जो है आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। तो संभवतः आपके 10 अगस्त के बाद जो है आपको बीपीएससी टीचर का जो आपका एडमिट कार्ड है, जिसमें आपका सिर्फ और सिर्फ जिला जो है आपका रहेगा, तो ये भी जो है आपका जारी कर दिया जाएगा। तो आप लोग मतलब बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करिए, ये आपका अपडेट है। बाकी Official वेबसाइट जो आपका सीबीएसई सीटेट का Official वेबसाइट है उस पर भी जाकर जो है आप इस नोटिस को पढ़ सकते हैं। यहाँ पर हम ये हिंदी वाला नोटिस लिए हैं, बाकी आप इंग्लिश में पढ़ना चाहते हैं तो उसमें आप सभी लोगों को पता है कि हिंदी और इंग्लिश दोनों एक ही साथ जो है आपका रहता है। बाकी आप CTET August 2023 और यूपीटीटी अभी बता दें कि हम सुबह हम बात किए थे कि आपका जो उत्तर प्रदेश का नया शिक्षा सेवा चयन आयोग है, संभवतः आज जो है उसका मतलब कैबिनेट की तरफ से मंजूरी मिल जाएगी। तो यहाँ पर क्या है कि कैबिनेट की तरफ से आपकी मंजूरी मिल गई है। अब देखिए यूपीटीटी का नोटिफिकेशन एक दो दिन के अंदर जो है वो आपका जारी किया जाता है, या फिर जो है आपके एक आध सप्ताह जो है वो समय लग जाएगा, या फिर हो सकता है कि आपका डायरेक्ट जो है सुपर टीटी का भी नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाए, क्योंकि पाँच साल हो गए उत्तर प्रदेश में किसी भी प्रकार का प्राइमरी शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन, प्राइमरी शिक्षक भर्ती जो है आपकी नहीं है। बाकी तैयारी जी जान लगा कर कराई, जी जान लगाकर जो है आप करिए, और किसी भी टीचिंग एग्जाम की आप शिक्षक जगत से जुड़े हैं या फिर किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की आप तैयारी करते हैं तो इस platform right to education Sonbhadra को आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा। टेलीग्राम से भी आप जुड़ जाएगा, जो कोई भी अपडेट इन्फॉर्मेशन पीडीएफ नोट्स वगैरह होते हैं हर एक चीज़ जो है हम यहाँ पर टेलीग्राम पर जो है आपके शेयर किए जाते हैं। तो I hope इस मैटर को आप समझे होंगे। और 20 दिन का समय जो है आपके पास बचा हुआ है CTET August 2023 को लेकर। 20 तारीख को तो है ही आपका पेपर, और आज आपका एक दिन बीत गया तो मतलब वहीं आपका अठारह उन्नीस दिन जो है वो आपके पास समय बचा हुआ है, और काफ़ी ज़्यादा मतलब ठीक ठाक है समय आपके सीटेट को लेकर और ऑफलाइन एग्जाम को लेकर, क्योंकि हर एक कोई मतलब थोड़ा सा ऑनलाइन से जो है आपके ऑफलाइन थोड़ा ठीक ही ठाक होता है, परसेंटेज जो पासिंग परसेंटेज होता है वो आपका काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है होता है। तो यही अपडेट, बाकी जो कोई भी अपडेट होगा इन्फॉर्मेशन होगा हम शेयर कर देंगे। मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, bye bye, take care, always thank you for listening, God bless you all, thank.